अगर आप इस वीडियो के माध्यम से मेरे चैनल से पहले बार जुड़ रहे हैं तो चैनल को ज़रु सब्सक्काइब कर लिजेगा और बेल आइकन को जबर्दवा दीजे ताकि नए वीडियो को नट्विकेशन सबको हमसा मिलती रहे हैं मैं आपके लिए हमेशा वीडियो बनाते रहता हूं और इस बार मैं आपको बहुत ही अच्छी वेबसाइट के बारे में बताने वाला हूं उस वेबसाइट के बारे में ना सिर्फ मैं बताऊंगा उसका अच्छे से इस्तिमाल करना में सिखाऊंगा तो उस website के बारे में मैं बताऊंगा, उसकी पूरे detail बताऊंगा, बट उसके पहले थोड़ी सी information उसको सुन लीजिए, अब देखिए, आप ये वीडियो देखते हो, मेरे तो अच्छा लगता है, तो like भी करो, अपने दोस्ते के दामें share करो, ये तो ठीक है, लेकिन आप मेरे telegram channel को भी join करो, इससे क्या होगा कि जो live market में मुझे update देने होते हैं आपको, वो मैं update यहीं पर देता हूँ, या फिर अगर आपको notification नहीं आ रहा है, या फिर आपको जानना ही कि मैंने कौन सा वीडियो बनाया है, तो यहां पर आकर कि मेरे channel पर देखिए, या फिर इसमें आप join आगे, तो मैं वो लिंक डाल देता हूँ, तो यह आपको benefit होगा, तो यह benefit आपको मिलना चाहिए, दूसरा, मेरे Twitter ID को भी follow करो, क्योंकि कभी कभी क्या होता है, कि कुछ चीजी हम Twitter पर share करते हैं, जैसे कि यह अच्छी appointees आपके साथ share करी थी, तो ऐसे ही appointees मैं Twitter पर share क करिए, लिंक आजाएगी, या फिर channel आजाएगा, green color का S का symbol हर जगा मिलेगा, आप उसको join के लिजिए, और अगर फिर भी कोई दिक्कत हो, तो आप मुझे इस number पर contact कर सकते हैं, WhatsApp करेंगे, आपको help कर दिया जाएगा, और इसके अलावा, आप अगर stock market में नए हो, या फिर कि आप अगर Serkhan के client हो, तो मैं Serkhan का सब broker हूँ, सूरत में रहता हूँ, और मेरे पास Serkhan की franchi है, तो मैं Serkhan के लिए client हो, मतलब अपने clients को काफी help करता हूँ, जो भी Serkhan के client है, तो आप भी अगर Serkhan के client हो, तो एक बार मुझे से ज़रू जुड़ो, आपको काफी support मेले और दूसरे information कि यह जो website है इसके बारे में मेरा कोई commercial interest नहीं है मैं इसका सिर्फ आपको समझाने के लिए आपको बताने के लिए ताकि एक अच्छी website आपके knowledge में हो वो मैं चाहता हूँ ताकि आप पता जा सके वाकि इसका मेरे साथ कोई भी personal commercial interest नहीं है और इसमें जो भी चीजे मैं बताऊंगा तो यह सब चीजे आपको वहाँ पर मिलेगी और इस पर जो भी data होगा उसके responsibility इनकी है मेरी responsibility नहीं है सब सब पहले उसका नाम बता दिये उसका नाम है screener.in अब इसका इस्तिमाल आप कहा करोगे तो देखो अगर आप CR बजार में हो तो आपको company के बारे में पढ़ना पड़ेगा तो company के बारे में आप यहाँ पर पढ़ सकते हो आप यहाँ पर tool में कुछ screener, screen भी बना सकते हो, scan कर सकते हो वो सब चीजे है और भी बहुत सी चीजे है जो मैं आपको detail में बताऊंगा और यह एक वीडियो में possible नहीं है इसलिए इसके हो सकते हैं एक दो वीडियो और बन जाए तो आप चैनल पे जरूर चेक करिएगा कि कौन-कौन से वीडियो बने हैं screener के तो आप सब पूरा मिल जाएगा और जो भी बनेगा उसके लिंक मतलब जो भी अगला वीडियो बनेगा उसके लिंक इस से वाले वीडियो के comment box में हो जाएगी मतलब एक दूसरे में description box में मिलेगा तो आप उहां पे जाकर चेक कर सकते हो और भी बहुत सी important है चीजे जो आपको जानी चाहिए अगर आप नए हो तो आपको यह बहुत important है कि आपको पता हो अगर आपको पता है तो कहा देखना है अगर आपको पता है तो कहा देखना है यह सीख लो और अगर क्या देखना है नहीं पता है तो आप मेरी classes join कर सकते हो हर महीने नई बैच चलती है वहाँ पर मैं सीखाता हूं कि कैसे technical analysis और fundamental analysis की जाती है सो यह वीडियो आप अगर देखेंगे तो पूरी information में आपको मिल जाएगी अगर यह वीडियो भी ना समझ में आ है तो यहाँ पर home channel पर आप आओगे तो यहाँ पर यह पहला वाला ही वीडियो है classes के बारे में जो की है हमारा screener को हम कैसे समझेगे और एक बात याद रखो मेरे किसी वीडियो को भगा करके मत देखा करो क्योंकि मैं जो knowledge देता हूं वो knowledge YouTube पे कोई नहीं दे रहा है यह बात समझी आपको खुद यहाँ इस वीडियो देखकर के समझ में आ जाएगा सो कोई वीडियो भगा करके मत देखो confusion रह जा तो मैं support भी करता हूं कोई support नहीं करता हूं सब वीडियो बना करके भाग जाते हैं मैं आपको बोलता हूं कि कोई भी confusion मेरे किसी वीडियो में हो यहाँ पर WhatsApp पे number दे करके आप query solve करवा सकते हूं तो सबसे पहला आपका काम क्य करना पड़ेगा तो shortcut कैसे करेंगे तो काफी लोगों को पता होगा जिनको नहीं पता है उनको बता देते हैं तो देखो shortcut का मतलब क्या है यहाँ पर देखो screener लिखा है तो मैं इसके उपर click करूँगा तो आराम से मैं direct वहाँ पर पहुँच गया या फिर लेट से मेरे पास उपन करने के बाद Windows की या जो कीबोर्ड आपका है कीबोर्ड का आपका CTRL-D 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 करके आप बटन दबाओगे तो आपका यह bookmark करके आज़ेगा तो यह bookmark यह सब basically bookmark होते है तो आपको bookmark करना पड़ेगा तो यहाँ पर आप चाओ तो कुछ ऐसा आपका हैगा मैं आपका यहाँ पर ऐसे सेव हो जाएगा यहाँ पर देखो यह सेव हो जाएगा और यहाँ पर विसे में तो यहाँ पर आप एड़ सौटकट पर क्लिक करके यहाँ पर वो डाल करके और यह लिंक यहाँ पर ले करके CTRL-C कॉपी करके यहाँ पर URL प्रेस्ट कर दीजे और यह मेरे पास है तो आप ऐसे कर दोगो तो यहां पर आपको शॉट कर बना सकते हो यहां पर बुकमार भी बना सकते हो सिंगल कलिप पहुंच जाओगे पहला काम हो गया दूसरा काम इस विब साइट में आपको अपना सकता सिंपल लॉजिक मुझे मेरा काम होना चाहिए इस तो आप एक अपनी अलग से जीमेल इडी बना लो ताकि आप उसका बेनिफिट हर जगा उठा सको हर एक वेब साइट में आप अपने यहां पर एमेल इडी यह है और इसके बात फिर आपके जीमेल इडी डाला है वहां पर एक mail जाएगा उसको verify कर लिजे तो आपका बन जाएगा यह बहुत easy है और आपको समझ में आ जाएगा तो मैं यहां पर login कर रहे नहीं अब मैं login हो गया हूँ अब आपने अगर login कर लिया है तो अब इसके पहले हम website के structure को सबस्ते हैं तो website के structure को अगर हम समझेंगे तो यहां पर देखे एक search box है search box में basically हमें जिस company के बारे में जाना है उसमें जाकर के अगर tick करेंगे तो हमें आ जाएगा जैसे मैं try के लिए करता हूँ जैसे मुझे जाना है Tata Motors के बारे में तो Tata Motors यहां पर लिख करके आगया तो Tata Motors में मैं क्लिक करूँगा तो उसकी detail यहां पर मेरे सामने open हो जाएगी बट detail next part है पहले हम आगे समझते हैं तो यह price का यह मतलब अपनी website का main structure है अब इसमें कुछ चीज़े हैं देखो जैसे यहां पर feed है यहां पर feed वाले section में ही है basically यहां पर हमारा screens है screens में आएगे तो यहां पर अलग-अलग scanner बंदे हैं इसलिए मैंने कहा कि एक video में possible नहीं है services, bearings, cables, capital goods, electrical equipment, capital goods, non-electric equipment तो यह sector wise हो गया, sector wise का मतलब क्या है जैसे आप यहां पर लिखोगे bearings तो bearings वाली जितनी भी companies आजाएंगी वतलब जो bearings का काम करते हैं वो सब यहां पर automatic आजाएगी तो आपको एक साथ पता जल जाएगा कि इस sector में कितनी companies हैं यह पहला point है दूसरा point अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप simply उस company का नाम सर्च कर सकते हो जैसे यहां पर मैं लिखता हूँ SKF India मैंने लिख दिया तो यहां पर देखो sectors क्या आएगा उसका यहां पर आप देखो नीचे सीधे सीधे यहां पर देखो यहां पर peer conversion तो यह peer conversion में इसका सीधे सीधे bearings करके लिखके आजएगा sector क्यає vendor bearings है और bearings इसका आजएगा तो यह नीचे आप इसके साथ एक जैसा ही business करनने वाली companies यहां पर है उसके साथ नहीं, बैसिकली उसके जैसा ही बिजनेस करने वाल यहार पर कमपनी है, मैं फिर समय पीछे चलता हूँ, तो यह हमारा था स्क्रीन में, तो यहां पर हम अपनी स्क्रीन में बना सकते हैं, यहां पर टूल में अगर आओगे, तो यह कुछ पेड़ टूल है, आप उसको लोगी, तो पेड़ वर्जन ले लिया करो, बट मेरे हिसाब से आप पेड़ वर्जन अभी, चीजे इस्तिमाल करना सीख लो, अगर आपको लगे कि मेरा पेड़ वर्जन में काम होगा, फ्री में नहीं काम होगा, तो फिर पेड़ लीजिए गा, और अगर आपको लगता है कि मेरा free version में काम हो जाएगा तो फिर paid version में लेनी की जुरूत नहीं है तो paid वाला काभी मैं वीडियो आपको बनाऊंगा बट आगे वो next part में तो अभी मैं free का कर रहा हूँ क्योंकि most of the public free का ही ढूंडती है चलिए public के उसका स्वागत करते हुए हम free में चलते हैं simple तो यह तो हो गया पहला part हमारा हमने यह समझ लिया अब हम चलते हैं सबसे पहले किसी company के बारे में लिख ला तो सबसे पहले हम किसी company के बारे में जानना चाहते है तो उसका नाम लिख देंगे तो यहाँ पे Tata Motors Tata Motors मैंने लिख दिया अब Tata Motors का जब मैंने लिख दिया तो यहाँ पे देखो कुछ चीजे फिर से है यहाँ पे देखो Tata Motors लिख या गया तो यह देखो information यहाँ पे आ गई उसकी company की अलग-अलग information यह information बेसिकली अगर आपको नहीं पता है तो इसलिए मैंने क्या आप fundamental NCC को ताकि आपको इसको कैसे देखते है इसका क्या मतलब है आपको पता चल सकी तो इसमें देखो information आपको क्या मेरे तो एक तो Tata Motors है उसका नाम उसका share price यानि closing price क्या है किस दिन का 28 जून का कईतना उपर नीचे हुआ वो चीज़ यहां पर है उसका website का address उसका BSC का code और उसका NSC का ticker यहां पर basically हम इसको ticker बोलते है या फिर उसको बोलते है symbol तो Tata Motors इसका symbol है और यहां पर देखो information दिए तो यह information आप edit भी कर सकते हो मैं इसके बारे में बताने वाला हूँ बट अभी आगे तो सबसे पहले यहां पर देखो information आपको दिदीगे और यहां पर right side में आप देखोगे तो about section है about section में आप company के बारे में पढ़ोगी कि वो company काम क्या करते है उसका business क्या है और उसके नीचे आप जाओगे तो key points है key points का मतलब उसके important highlights तो उस पे आप अगर read more पे click करोगे तो वो important highlights आजाएंगे important highlights में क्या होगा कि उसका जो भी category है उनके जिसल है jaguar land rover उसकी है और commercial vehicles के कितने आते हैं passenger vehicles के कितने आते हैं vehicles financing में कितना मिलता है और others का income business क्या है तो यहाँ पे revenue mix है मतलब इनके कितने segment से पैसे आते हैं और jaguar land rover ये के अच्छा आपका brand पता आपको land rover, general, freelander, defender यह सब इनकी अच्छी खाजी series है और काफी premium series है तो यह information आपको हैंब मिलेगी market share मतलब पूरी data motor गाड़ी बनाती है तो आपको पता चल जाएगा data motor गाड़ी बनाती है चलिए तो यह आप यहाँ पर पढ़ लोगे उसके बाद अब जब नीचे जाओगे तो नीचे देखो आपका अलग-अलग का segment है तो मैं उसके structure बज़ता हूँ कि जब हम किसी company का chart open करेंगे तो उसके बाद हमें क्या मिलेगा तो नीचे जाके भी हमें पता चल सकता है basically अगर हमें पता है कि हमें क्या देखना है तो हम direct वहाँ पर jump भी कर सकते हैं तो jump कैसे करेंगे तो यहाँ पर देखो दिया हुआ हूआ है तो यह देखो कैस्पलो तो basically हम jump कर सकते हैं without scroll किये जब आप expert हो तो आप jump करोगे और जब आप expert नहीं हो तो आप पहले चीजों को देखोगे और सीखोगे सीखना बहुत जूररी होता है तो यह तो हो गया अब हम नीचे चलते इस segment के इस सम चीजों के मैं फिर से explain करूँगा बट अभी पहले इसके structure को समझते है दूसरा structure आपका क्या है तो यह देखो चार्ट आ गया तो चार्ट में यहाँ पर क्या information है तो चार्ट में यहाँ पर जो information है वो यह है कि right side में देखो आपकी price दी हुई है यानि उस share का price जिसने पान सो पटास एक बार बना हुआ है एक level बना हुआ है जिसने यहाँ पर यह 500 है तो इसका मतलब share 500 का था OK और इसके उपर है तो 500 के उपर है यहाँ पर पता चलेगी यह एक scale होता है यहाँ पर जो scale दिया होती है वॉल्यूम का स्केल दिया होता है, मतलब अगर यहां पर है तो इसका मतलब इतनी वॉल्यूम थी, यानि 40,000 की वॉल्यूम थी, बेसिकली यह फंडा होता है, अब इसमें काफी चीज़, यह देखो वन येर लिखा है, तो इसका मतलब मैं एक साल पुराना चार्ट देख रहा यह हम मैक्स का देख रहा है, क्लियर अब आगे बढ़ते हैं, दूसरा पार्ट है यहां पर हम प्राइस देख रहा है कि क्या देख रहा है, तो यहां पर अगर मैं प्राइस का चार्ट देख रहा है, और उस प्राइस में, यानि प्राइस का यह ब्लू कलर वाला प्राइस ह और यह दो लाइन क्या है, तो यह दो नो लाइन यहाँ पर नीचे दिया हुए, दिखो यह price दिया हुए, blue color का, और यह yellow color में जो दिया हुए, यह 50 days का moving average, यह 200 है और यह volume है, तो अगर मुझे यह नहीं चाहिए, तो मैं इसको 50 dia में हटा सकता हूँ, यह मैं हटा दिया है, त 50 और 200 के ऊपर है, तो 50 और 200 के ऊपर हो गया, तो 50 और 200 के अगर ऊपर हो जाएगा stock, तो bullish हो जाता है, मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा trick दे दे रहा हूँ, देखो, जैसे सीखू, यहाँ पर stock क्या था, blue वाला ऊपर निकल गया, 50 के, 50 वाला 200 के, तो यह 50 के ऊपर है, 200 के 50 के ऊपर है, तो यह 50, बतलब यह price, 50 and 200, यह ऊपर हो चला गया, तो यह देखो, stock bullish हो गया, उसके बाद थोड़ा सा नीचे आगया, 50 के, फिर से यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर गया, बट bullish नहीं हो सका, तो यह सब चीजे होती है, आपको समझ जाएगी, यह basically technical का part है, तो इस बहुत ही अच्छा parameter होता, PE ratio, यानि कि यह stock कितना महंगा था और कितना सस्ता था, तो अगर मैं price को हटा करके PE ratio कर दूँगा, तो यह मुझे सिर्फ PE ratio का बताएगा, कि PE ratio क्या है, यह PE ratio बताएगा, और अगर मुझे more जानना है, तो मैं और यहाँ पर जानना है, तो मैं और EMA को देख लो, ओके, यह funda हो गया पहला पार, और यहाँ पर volume तो दुखो, यह जहाँ पर volume ज्यादा बनी होगी, वहाँ पर volume ज्यादा दिखेगा, यह तो हो गया normal information, उसके नीचे अगर हम चलेंगे, तो अब हम analysis वाले segment पर है, तो यहाँ पर pros, यह basically company अपने आप से हमें इस पर ध्याद नहीं देना है, इसको बिलकुल भी ध्याद नहीं देना है, आप यहाँ पर आद रगो, आपको अपनी analysis करनी है, और उसके बाद जज करना है कि यह stock अच्छा है कि बुरा, उसके बाद यहाँ पर pros, तो यह कुछ अच्छे भी लिखे होंगे, कुछ खर तो यह भी आपको में जागे, यहाँ पो उसका जो नुकसान है, तो यह दिख देंगे, basically मैंने सीडे कहा, इसके उपर हमें ध्यान नहीं देना है, तो हम चलते हैं अपने पुराने वाले stock में, Tata Motors, okay, हम कहाँ पे थे analysis वाले segment पे थे, तो हमें इस पे ध्यान नहीं देना है, अब नीचे आज़ना है, यह बहुत important है, यहाँ पे नाम तो, उसके साथ साथ सेम बिजनेस करने वाली company कौन सी है, जैसे असोक लेलंड, आपको पता है, गाड़ी बनाती है, Tata Motors, DVR, यह भी उसी का है, बट यह अलग है, Force Motors, यह भी आपका गाड़ी बनाती है, तो आपको यहाँ पे पता होना चाहिए, इसी segment के साथ काम करने वाली companies, अब यहाँ पे देखो, जो information नहीं, यहाँ पे CMP, यानि उनका current market price, तो यह basically, जिस दिन आप देख रहे हो, उस दिन का current price यहाँ पे आपको दिखेगा, ओके, अभी market बन दू चुका है, तो अभी की closing price यहाँ पे आपको दिखेगी, market cap, तो इसका market cap कितने काई आपको मिलेगा, इस information के बारे में मैं फिर से आता हूँ, और इस information में हमें क्या-क्या देखना है, हम इसको edit भी कर सकते हैं, तो अगला part जो होगा मेरा, मतलब अगली इसी video में आगे में जो बताऊंगा, तो इसके तो इसके बारे में बताऊंगा, अभी यहाँ पे अंडरस्टेंड करो कि यह quarterly results आ रहे है, अब quarterly results का, मतलब क्या होता है, कभी company का performance कैसा है, यहाँ पे quarterly results, उसके बाद profit and loss, तो profit and loss मतलब की yearly results, यह हो समझो, अगर आपको annual results देखना है, यहाँ आपको annual results देखना है, yearly results देखना है, तो वो profit and loss आपको देखना पड़ेगा, यहाँ पे आपको लिक करोगे, तो direct आ जाओगे, quarters का देखना है, तो quarters आपका ऊपर है, इसके, यह तो होगे आपको, in information के बारे में, मैं detail में discuss करोंगा, और अगर आप fundamental जानते हो थोड़ा सा, तो आपको idea होगा, और कि 10 साल की उसकी जे sales growth है, वो 6% की है, यह पूरी information बहुत important होती है, आप यहाँ पर पढ़ करके काफी information, मतलब company के बारे में understand कर सकते हो, और इसको कैसे पढ़ेंगे, वो video मैं बताऊँगा, अगला होता है balance sheet, तो balance sheet में मतलब company का भईया पूरा, मतलब सम्झो कच्छा चिठ की, तो cash तीनों segment की मतलब finance activity, operating, investing और financing, तीनों से आपका क्या cash flow हो रहा है, पूरा यह भी 10 साल पूरा आपको data मिल जाएगा, उसके बाद ratios, ratios में कुछ अच्छे अच्छे ratios होता है, जो कि आपको जानना है, और उसके हम नीचे जलेंगे, तो share holding pattern, या नहीं, basically, इसको कौन कि यह 20%, ओके, यह चीज़ धमजो, अब यहाँ पे देखो जरा, 2020 से जब इसका share price उपर जाने लगा, तो public नीचे जा रही है, मतलब public का holding कम हो रहा है, तो basically यहीं पर fundा होता है, public कम होने लगे, तो यह समझ जाओ, share अच्छा है, ओके, खेर, यह सब analysis मैं आपको सेखाऊंगा, बट अब हम आगे बढ़ते हैं, तो simple यहाँ पे अब देखो नीचे, यह बहुत जरूरी है, आपको लगए गए इसका मतलब क्या है, लेकिन यह बहुत ही जरूरी है, यहाँ पे देखो कुछ उनकी updates जो निकल क्याते हैं, वो यहाँ पे मिलेगी, important है तो important मिल जाएगी, search म तो किसी agency ने इसको क्या credit rating दी है, आप उसको भी पढ़ सकते हो, जैसे rating update अगर यहाँ पे 15 जोन from care, तो care rating करके एक agency है, यहाँ पे क्राइसिल है, यहाँ पे ICR है, तो इन rating agencies ने इसको क्या rating करी है, बेसिकल अगर आपको rating का value पता है, मतलब rating को कैसे देखते हैं, क्या होता ह है, तो आपके लिए important है, और अगर आपको नहीं पता है, तो basically आप इसको ignore कर सकते हैं, वैसे एक ची याद रखो, अच्छी rating अच्छी company के लिए मानी जाती है, मतलब अच्छी rating के लिए अच्छी मानी जाती है, उसके बाद यह बहुत ही अच्छा segment है, मैं इसके लिए तो इन company वाले को thank you बोलता हूँ, यह जो इस creator के management है, उनको मैं thank you बोलता हूँ, कि आप यह चीजे यहाँ पर free of cost प्रवाइड कर रहे हैं, यह बहुत जरूर होता है, मैं हर एक company का लगवग पढ़ियेता हूँ, मतलब जिसको मुझे interest होता है, तो यहाँ पे जून 2023 का transcript, यह transcript क मतलब क्या है, जो इनका performance share करते हैं, तो वो पूरी एक meeting होती है, वहाँ पे research करने वाले लोग आते हैं, वो पूछते हैं कि आपके company में यह नुकसान क्यों हुआ, इतना loan आपने क्यों ले लिया, इसका कारण बताओ, तो वो सब पूरा जो answer होता है, यहाँ पे मिलता है, त तो transcript मतलब जो भी बोला गया है, उसका लिखीत में यहाँ पे होता है, तो इसका PPT भी आप कर सकते हो, डाउनलोड, notes भी count कर सकते हो, और transcript भी कर सकते हो, notes का मतलब बेसिकली, इस company वाले ने, screener ने क्या important चीज़े highlight करी है, PPT मतलब जो PPT आपको दिखेगी, वहाँ पे company वाले उने use करी थी, और transcript, तो मैं transcript करता हूँ, यह बहुत जोरी है, तो अगर मैं इस पे click करूँगा, तो transcript यहाँ पे आ जाएगी, यह basically open हो जाएगी, तो मैं इसमें कोई भी terminology यहाँ पे खोज सकता हूँ, जैसे मुझे जानना है, इनके date के बारे में उन्होंने क्या किय तो मैं यहाँ पे सीधे सीधे क्या करूँगा, Ctrl-F क्लिक करूँगा, D-E-B-T, और date पे चला जाओगा, तो यह देखो, again date continues to reduce 40,000 क्रों and TML India is, देखो, यहाँ पे इनोंने basically अपना date कम किया है, तो यह अच्छी बात है company के लिए, तो कोई भी terminology अगर मुझे जानने है कि company न मेरे पास free time होता है, तो मैं पूरा-पूरा detail पढ़ता हूँ, 23 page है, 10 minute, 20 minute लगेंगे, क्या फर्क पढ़ेगा, तो आप अगर fundamental अच्छे से जानते हो, तो पढ़ा करो, नहीं जानते है, तो कुछ चीज़े आप यहाँ पर सर्च कर सकते हो, तो यह con call से आपको पता जाएग है, तो इससे हमें एक idea मिल जाएगा, मोटा-मोटी, कि company में growth हो सकती है, कि नहीं, यह सब चीज़े होती है, और कुछ बुरी चीज़े होती है, तो जब उनका result में कुछ बुरा दीखेगा, तो कोई वहाँ पर जो analyst होगा, वो question पूछ लेगा, तो उसके answer को भी पढ़के हम मैं वो बता रहा हूँ, आपको यहाँ देखना है, अब यह चीज़ हमारा हो गया, complete, इसके नीचे आप जाओगे, तो यह उनका कुछ अपना है, तो आप इसको पसंदसंद कर लिया करो, अपने दोस्तों के साथ share भी कर लिया करो, इनका basically एक application भी है, आप इसको चाहँ तो install कर सकते हो, basically मैं install नहीं करता, इनके कुछ product है, और यहाँ पे देखो, dark कर दोगे तो यह black में आ जाएगा, okay, मैं light यूज़ करता हूँ, there is nothing to worry, तो अब मैं ऊपर चलता हूँ, यह तो हो गया हमारा, इसके बारे में structure समझना, okay, अब दूसरी चीज, यह जो information मिल रही है, इ मैंने कुछ ratio लगा रखा है, आप इसका screenshot लेकर के, यही यह ratio लगा दीजिए, okay, यह ratio लगा दीजिए, इसके बारे मैं बता दूँगा किसी वीडियो में, बट अगर आपको पता है, तो that means, आप यहाँ पे देख रहे हो, see, simple यहाँ पे बात है, आपको सीखना पड़ेगा, यह जो चीजे है, यह एक एक चीज लंबी चीज है, तो इसको मैं पूरा एक्सप्ले नहीं कर सकता, आपको यहाँ पे मिल जाएगे, तो यह देखो, पूरा ratio मैंने यहाँ पे लगा रखा है, तो आप इन सब ratios को, आप screenshot ले लिजिए, और अपने वाले में set कर दीजिए, कै इसका sales growth क्या है, तो मुझे quarter on quarter, year on year quarterly sales growth जाना है, यह भी price to sales जाना है, तो price to sales में click कर दूँगा, तो यहाँ पे आ गया, ऐसे आप arrange कर सकते हो, add कर सकते हो, basically add तो कर सकते हो, लेकिन अब इनको एक order में arrange करना भी बहुत जरूरी होता, जैसे क्या चीज सबसे पहले देखनी ह उसके बाद उसका PE क्या है वो देखना है, ROCE क्या है वो देखना है, ROE क्या है वो देखना है, so इनको arrange भी करना होता है, ताकि आप एक flow में देख सको, जैसे मुझे पता होता है कि मेरी information कौन से मिलेगी, तो जब भी मैं website पे आता हूँ, so तुरंत मेरी नजर वहाँ पे चल पीछे लेके जाना, तो आप आगे पीछे लेके जा सकते हो, तो आप इस वाले को भी screenshot ले लो, और इसके हिसाब से भी आप arrange कर लो, उसको आप left की mouse का डबा के रखोगे, और कहीं घसीट के लेके जाओगे, तो वो चला जागा बैचारा, बड़ा मासूम है, आप जहां चा नीचे जब चलेंगे, तो हमारे पास, इसमें तो कुछ नहीं करना है, अब यहां पर हमें, पियर कंपरिजन में, जो उसी segment की, उसी business की companies है, उनमें से कांसी company fundamentally सबसे अच्छी है, या फिर अगर हम समझे, तो वैल्लिवेशन वाइज सस्ती है, या फिर वैलुमेशन तो हमें कभी-कभी क्या होता है कि जैसे आप लेट से मार्केट में जाते हो सामान खरीदे और आपने वहाँ पर पसंद किया कि आपको एक कोई शाबून लेना है तो साबून तो बहुत-से बहुत सी कंपणी के है लक्स का भी साबून है डटॉल का भी साबून है लाइब कि आपका एक company हो गया तो उसी business की यानि उसी company की मतब उसी business में जितनी भी companies हैं उनके अलग-अलग point को देखोगे तो आपको पता चिलेगा basically इन सब का logic हम सब सीखेंगे इसके लिए आप किसी का भी YouTube का किसी का भी ratio analysis का video अगर आप search करोगे तो किसी का भी YouTube का आजएगा मैंने basically अभी तक नहीं बनाया है तो आप अगर ratio analysis सर्च करोगे तो वो आ जाएगा उसको आपको वो वीडियो देखने के बाद यह आपको समझ में आ जाएगा तो अब यहाँ पे भी important है यहाँ पे देखो मैंने सब कुछ लगा राखा है तो अपना यह जो columns है यह information इसको arrange कर रह business में इस category में सबसे कम पिसका PE है तो मुझे देखना है PE सबसे कम तो यहाँ पे 40 का PE है तो मुझे PE wise पता चल जाएगा तो यह मेरा अलग से point होता है अगर मुझे जाना है कि सबसे ज्यादा किसका sales है यहाँ पे sales देखो काफी profit growth है sales भी है और यहाँ पे profit है तो मैं sales देखन का हूँ 58% का sales growth है aso clayland का 24% का sales growth है Tata Motors का 83% का sales growth है Electra Green Tech का और Electra Green Tech का मैंने वीडियो बना करके I think डाला हुआ है देखो मुझे याद नहीं है मैं आपको बोल रहा हूँ यहाँ फिर हो सकते है मैंने कहीं अपडेट जरूर करी है विकास Electra Green का मैंने अपडेट करी थी तो य अच्छे से profit के साथ खड़ा हुआ है Electra Green Tech और यह भी तो ऐसे हम यहाँ पर 5-year के basis पर देख सकते हैं अब इसमें आप चाओ तो और भी चेंज कर सकते हो ओके पेग ratio यह भी बहुत ज़रूरी होता है तो यहाँ पर पेग ratio देखो तो उसके इसाब से पर और Electra Green Tech अच्छी ह So that is different thing कि अगर आपको यह सब चीजे पता है तो आप इसको देखोगे बट यहाँ पर आप क्या करो जैसा मैंने set कर रखा है वैसा कर लो अब इसको कैसे करें तो यहाँ पर एडिट कॉलम से आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर अलग एड़ी कर सकते हो कुछ भी आपको चाहिए तो यहाँ पर एड़ कर सकते हो simple समझ में आ गया add भी कर सकते हो और यहाँ पर किस segment से देखने जैसे balance sheet से देखना है या फिर cash flow से देखना है तो आप यहाँ पर अलग अलग चीज़े add कर सकते हो जो चीज़ आपको पता होगी आप उसको कर सकते हो तो यहसे मैं करता हूँ एक sales growth sales growth 10 year अब यहाँ पर 10 year का sales growth है historical तो मैं इस पर sales growth median, sales growth 10 years, यहां पर 10 year इसको मैं click कर दोगाонов इसको मैं add कर दूँगा यह देखा add okay और इसको मैं save कर दूगा तो से बदूगा यहां पर ऐखो sales growth 10 year कहां पर आ गया ? profit growth sales growth कहां पर गया कि आया नहीं क्योंकि वहां पर नंबर कुछ कम हो रहे हैं, तो that is different thing, कि आप अपना अपना लगा सकते हैं, basically मैंने इतना ज़्यादा लगा रखा है, तो वह नहीं दे रहा है, okay, profit है यहां पर, profit important होता है, sales भी तो ठीक है, sales करो, यहां पर इस sales growth को अगर महटाना चाहों, तो 10 यहीं हमें पता जा सकें, okay, तो simply आप इसको change कर सकते हो, अपने हिसाब से, और मैंने आपको बता दिया, उसके बाद, save जरूर करना, अब इसके बाद नीचे चलता है, quarterly results, so quarterly results में भी हम यहां पर जा सकता है, product segment, product segment में क्या आपको मिलेगा, कि, अच्छा इसके लिए upgrade जाना point मिल जाएगा, बट यहां पर हम roughly समझेंगी, कि पूरे segment में, पूरे business में क्या हो रहा है, तो यहां पर हम देखे, तो June का quarter है, अब एक quarter आपको पता होगा, तीन महिने का होता है, so March का quarter, फिर June का quarter, फिर September का quarter, फिर December का quarter, उसके बाद अगला साल, तो यहां पर ऐसे ऐसे चल मैं इसको छीजों को explain नहीं करूंगा, because इनको explain करना, that is different thing, मैं website explain कर रहा हूँ, यहां पर आप इसका PDF डावलोड कर सकते हो, और नीचे चले, तो यह annual results है, annual results मतलब, वो quarterly था, यानि 3-3 महिने का, और यह था पूरे एक साल का, तो एक साल का खतम होता है, April से सुरू होता है, March में खतम होता है, तो यह देखो March wise है, तो March 2012, यानि कि 2011-12, तो 2011-12 के बीच में, इस company ने कितने का sales करी, तो यह थी, जैसे अगर हम latest वाला समझे, तो मुझे जानना है कि March 2023, तो that means, April 2022, एक April 2022 से ले करके, 31 March 2023 तक, company ने कितने रुपीज की sales करी, तो यहां पे देखो sales दी हु अब समझ लेना, तीन लाग कीर्ड तो इसको कोई आठी है आरी, आप यहां पे दोर को फिगर्स करोण मेंदिय हुए है, सो 3,4960,345, Ship 167 multiplied by 1 crore तब जाकर कि आपको real value मिलेगी तो मैं करके दिखाता हूँ जैसे 345 967 multiplied by यह इतने रुपीज की sales होई है तो यह बेसिकलि आप यहाँ पे देखो तो कुछ के figures lack में भी होते हैं कुछ के figures crore में भी होते हैं यहाँ पे जो दिया हुआ है आप उसको check कर सकते हो यहाँ पे आपको information मिल जाएगी यह updates मिल जाएगी आपको results की इसके नीचे देखो compound sales growth क्या है 6% की यानि कि यह company continue basis पे 6% से grow कर रही है और 5 साल का क्या है पिछले 5 साल का 3% है पिछले 3 साल का 10% है तो इसको हम अगर यूँ देखें तो इस चीज से में क्या समझ में आती है मैं आपको एक logic देता हूँ देखो जैसे 10 साल का देखें तो 6% है 5 साल का देखें यानि अभी से 5 साल का पिछले 5 साल का देखें तो 3% है और यहां से 3 साल का देखें तो मतलब 2020 से देखें तो 10% का है तो इसका मतलब पता है क्या है? इसका मतलब यह है कि इस company का business 2020 के बाद से ज़्यादा बढ़ा है यह logic आपको समझ में आएगा? समझ गे? इससे आपको पता चलेगा कि company का business सही में change हो रहा है कि नहीं तो पिछले 3 साल का अगर हम देखें तो 10% का growth है 10% का growth अच्छा मना जाता है तो 10% के अगर growth है तो that means company का इन पिछले 3 सालों में business बढ़ा है यानि पहले business नहीं था लेकिन अब business बढ़ रहा है तो एक बार price को देखें चलिए Tata Motors price को देख लेते हैं मैं daily chart यहां पर लगा रहा हूं मैं weekly ही कर देता हूं तक ही easy हो जाएं यह देखो पिछले 3 साल का अगर हम देखें तो यह रहा 20 I think corona से भी ऊपर आ रहा है बट overall देखो stock ऊपर जा रहा है I think आज इसने high लगाने वाला है बस यहां पर all time high के करीब है अपने तो यह देखो मतलब पिछले 3 साल उसे जब price उसका sales बढ़ा है मतलब उसका business बढ़ा है तो that means company भी बढ़े है कि यह common सी चीज है तो ऐसे आपको पता चलेगा यह just take my logic दे रहा हूं बाकि आपको अगर fundamental का knowledge होगा तो आप उसको सीख पाओ कि compounded basis पे क्या है तो compounded basis पे आप देख सकते हो compounded basis पे थोड़ा से negative हो है stock price का CAGR देखे तो 8% अब यह price का CAGR है मतलब price में company में कितने का profit हुआ तो 8% के साब 6 का 10 साल का है return on equity अगर देखे तो यह पिछले 10 साल का 5% है यह थोड़ा सा कम हो रहा है but that is different thing वो अलग-अलग समझ जाएगा business बढ़ रहा है तो थीरी दीर वो profitability में convert हो जाएगा see यह सब आपको पता होगा कि इन सब कैसे देख रहे हैं तो आप यहाँ पर समझ जाओगे मैंने just एक example दिया कि आपको इसको कैसे देखोगे इस तरीके से अब उसके बाद अगर हम नीचे चलते हैं तो यहाँ पर है balance sheet okay balance sheet अगर आप क्लिक करोगे तो यह भी क्रोंस में है यह basically यहाँ पर आपको बताता है कि इसके पास company के पैसा कितना है company में कर्ज कितना है company का पूरा लेना देना क्या है तो यह सब पूरी चीज़े हाँ पर पेल जाते है balance sheet मतलब की company की जनम कुंडली यह आपको यहाँ पर समझ में आ जाए अगला cash flow cash flow भी बहुत ज़रूरी है cash flow मतलब की company का बही खाता यानि की basically समझो कि आपका जो कहां से पैसे आ रहे हैं कहां पैसे जा रहे हैं वो चीज़ और उनका देखो धीरे धीरे holding बढ़ने लगा तो किसी भी company में अगर promoter की holding बढ़ रही है तो वो अच्छी चीज मानी जाती है आप यह मान लिया करो को कि यहां से आपको पता जले कि promoter खुद की company के share खरीद नहीं खरीद नहीं खरीद नहीं उसके बद FIS FIS देखो 2020 में 15.62% hold करते थे और वो थोड़ा से नीचे कम हुआ उसके बाद फिर से उन्होंने जब नीचे गया था तब खरीदना सुरू किया थोड़ा सा कम भी किया और उसके बाद फिर से अब खरीदना सुरू कर रहे हैं तो यहां पे देखो पिछले साल तक उनके पास 13.89% का hold stick था और अभी उनके पास 15.34% है मतलब उन्होंने roughly अगर देखो so 1.5% 2% जैसा उन्होंने stake बढ़ाया मतलब FIS ने माल खरीदा हुआ है गोरों ने माल खरीदा हुआ है उसके बाद DIs देखें तो domestic institutional investor मतलब की इंडिया के कोहन है तो आप इनके अगर click करोगे जिसे FIS तो यहां पे देखो government of Singapore है और इसके बाद DIs पर click करोगे तो यहां पे देखो कि जितने भी company का investment होगा यहां पे पताज जागा so domestic institution investors that means अपने यहां के mutual fund ओके यहां पर click करोगे तो आपको पताज जागा public तो public में तो कौन होता है मतलब कुछ ऐसे लोग जिनके पास जो well known है मतलब एक पर्सन ज्यादा hold कर रहे है तो यहां पे देखो city bank है city bank hold कर रही है राकेश जुझवाला जी है जुझवाला राकेश रादे सेम यह कुछ है तो यह राकेश जुझवाला जी भी hold कर रहे है यहां पर उनका कुछ इस्टेक कम हुआ है, 2022 के बाद से इनका इस्टेक कम हुआ है, तो that is different thing, और यहां पर इन्होंने share transfer किया होगा, that is different thing, वो सब आपको पता होना चाहिए, यहां से आपको पता जाए कि किसने holding कर रखी है, पबलिक में basically, यह देखो आपको पता जाए कि city bank भी है, तो यह भी मिल जाएगा, और यहां पर आपको पता जाएगा, इसलिए इसमें public 20% की है, तो यह आपको information मिल लिए, उसके बाद यहां पर आपको on call पड़ जाओगे, तो यह information थी, इसके अपने scanner के बारे में, उसके बाद हम चलते हैं, दूसरी section पर, दूसरा section क्या है, हमारा है screens का, तो screen पर अगर हम आएगे, तो यहां पर आपको पर आपना scanner भी बना सकते हो, यह से आपको कोई scanner बनाना है, तो मैं उसके बारे मताता हूँ, good fundamental, यहनि company का fundamental, अच्छा हो, और यह webinar है, तो इसको पर नहीं चलते है, popular theme, तो theme में क्या करेंगे, जिससे low on 10 year average earnings, capacity expansion, मतलब company अपना business और ज्यादा बढ़ा कर रही है, यह बहुत ज़रूरी था, आप लोगों को लगता है, कि यह चीज बहुत अच्छी है, FII buying, इसको मैं क्लिक करता हूँ, FII buying का मतलब है, कि जो FIS खरीद रहे हैं, जिस company में, तो यह आपको यहाँ पता जगे, Escorts Kubuta में खरीद रहे हैं, Bank of Maharashtra में खरीद रहे हैं, यह basically 53 companies यहाँ पर आ गई है, तो यह आप यहाँ पर कर सकते हैं, अब यह जो scanner लगा हुआ है, तो यह आपको किस basis पर बता रहा है, quarterly basis पर या yearly basis पर, आप अगर नीचे जाओगे, तो वहाँ पर मिल जागा, यहाँ पर change in FII holding greater than 1% and FII holding minus change in holding greater than 5%, तो यह इस basis बता रहा है, बतलब overall यह बता रहा है कि पिछले, I think, यह quarterly basis पर लेगा है, तो यह quarter basis पर आ रहा है, यहाँ पर देखो, quarterly basis पर आ रहा है, अब हम आगे चलते हैं, इसके थोड़ा सा step चलते हैं, तो यहाँ पर यह company है, जिन में FII's hold कर रहे हैं, और मेरे एक suggestion है, जिसमें FII's hold कर रहे हैं, वहाँ पर आप अगर कोई breakout की opportunity या फिर कोई अच्छी opportunity जो भी आप scanner यूज़ कर रहे हो, तो वह ज़्यादा अच्छा होगा, जिससे की सूर्या रोस्नी यहाँ पर देखो, मेरे सामने अगर आगई, मैं सूर्या रोस्नी के बाद लिता हूँ, यह देखो, मेरा flag भी लगा हुए, तो that means मेरा भी इसमें interest है, और यह जो मैं बता रहा हूँ, यह कोई tip या फिर advisory नहीं है, मैं सिर्फ आपको educational purpose के लिए यह चीज़ discuss कर रहा हूँ, इस स्टॉक का नाम ले रहा हूँ, बेसिकली किसी भी स्टॉक का मैंने यहाँ पर नाम लिया है, वो सिर्फ और सिर्फ educational purpose के लिए है, ना कि tip या फिर advisory, उके, इनिवस्ट करना है, तो अपनी खुद के नासिस को फे करो, अपने financial advisor से संपर करो, दिन उसके बाद ही इनिवस्ट करो, अब यहाँ पर देखे, तो यह देखो, price भी आपकी बढ़ रही है, ultimately, तो यह चीज़ define करती है, कि अगर FIS buying कर रहे है, तो उनमें आप कोई अच्छी अपनी अपोजिटी खोजोगे, breakout के अपोजिटी यहाँ पर खोजोगे, तो आप उसमें एक अच्छा कासा पैसा बनाने का chance रखता है, यह basically weekly chart है, तो daily chart पर अगर मैं चलो, तो देखो, जब भी आप अगर कोई breakout buy कर दो है, तो आपको help होगी, कि अगर FIS buy कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पर trade करने में आसानी होगी, आपको थोड़ा chance रहेगा पैसा बने का, तो आप यहाँ पर FIS holding के बारे में चेक कर सकते हो, बट that is, आप अपने risk पर करो, मेरे कहने पर मत करो, यह हो गया, अब आगी चलते हैं, तो यह तो ठीक है screens आगे, उसके बाद popular formula है, यह थोड़ा अलग है, मैं इसके बारे में risks नहीं करूँगा, बिसकलि जो जानते हैं उनको पता होगा, यह देखो price and volume, तो यहाँ पर Darwax का कुछ बन रहा है, golden crossover बन रहा है, golden crossover बेसिकली 50 DMA और 20 DMA का crossover बन रहा है, तो यह सब technical scanner है, यहाँ पर कुछ results भी है, अब यह results वाले आप देख सकते हैं, valuation के बारे में भी screen है, तो यह basically screens already बनी हुई है, यहाँ पर क्लिक करोगा, तो so all screen आजाएगी, सब यहाँ आजाएगी, तो आप एक बार यहाँ पर देखो, कि कैसी कैसी screens बनी हुई है, जैसे debt reduction बेकर में क्लिक करोगा, तो वहाँ पर पहले भी था, तो debt reduction का मतलब यह है, कि company अपने करजियों को कम कर रही है, और आपको पता है, किसी भी company के लिए करजा बहुत खतरनाक होता है, और अगर जब company अपना करजा कम करने लगती है, तो उसका अच्छा chance होता है, मतलब chance होता है, कि वो ज़्यादा उसका share price उपर जाए, अब हम आगे बढ़ते हैं, अपने इसके अगले वाले segment पर, अब यह अगला वाला segment का है, basically मैंने आपको बता, sector wise, तो sector wise आप में हाँ पर देख सकते हो, अब यह तो होगया, आप automatic यहाँ पर जो screen बने हुए है, आप इन सब को check करो, और आप उसका benefit उठाओ, basically अलग-अलग segment के बारे में, video बनाना जरूर नहीं है, क्योंकि यह video अलड़ी लंबा हो रहा है, मुझे पता है, but important चीज मैं आपको देता हूँ, और मैं हमेशा आपको entertainment भी करता हूँ, ऐसा नहीं कि मैं आपको bore कर रहा हूँ, और अगर आप bore हो रहे हो, तो यकीन मानों, आप share market के लिए नहीं बने हो, यह आपको बुरा लग सकता है, but अगर आप bore हो रहे हो यह video देखते हुए, तो आप stock market के लिए नहीं बने हो, because आप अपने आपको धोखा दे रहे हो, आप knowledge लेने के लिए बैठे हो, तो आपको knowledge लेने के time पे bore नहीं होना चाहिए, sorry to say this, अब चलते हागे, तो हमारा अगला screen, तो यहाँ पर मैं खुद से बना सकता हूँ, खुद से बनाने के लिए मैं क्या करता हूँ, अपने तरीके से बना सकता हूँ, जैसे simply मैं यहाँ पर लिखूँगा, sorry P रिखूँगा, मैं गलत P बोल गया, मैं बताऊँगा, ROI, return on equity, तो return on equity अगर किसी का 15% के उपर है, और वहाँ पर, समझें आप यहाँ पर तो मैं बताता हूँ, ROI, return on equity, sales growth और ROE basis पर बता रहा हूँ, यानि कि company का sales growth भी 10% का था, और ROE भी 15% के उपर है, तो यहाँ पर मैं ROE करूँगा, मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा, return on equity, years, years, growth, 5 years, तो मैं यहाँ रिटर्न on equity, average दे सकता हूँ, तो मैं average वाला करता हूँ, ताकि average मुझे पता जज़के, तो average मैं ने क्लिक किया, और यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा, greater than 5, sorry 15, 15, अब मैं लगा दूँगा end, क्योंकि end लगाँगा, तो अगली query एड़ होगी, उसके बाद मैं डालता हूँ sales, तो sales growth 5 year, sales growth 5 year, greater than 10, 10% की sales growth है, उसके बाद end कर दूँगा, अब मुझे जानना है market cap, तो उसकी market cap के बारे मैं थोड़ा समय डाल देता हूँ, कि मुझे जानना है market cap wise, मतलब छोटी company जाए, मुझे let's say, 1000 crore से बड़ी company जाए, या फिर छोटी company मतलब नहीं चाहिए, ये एकदम से बड़ी company जाए, तो मैं डालता हूँ, लिट से 10,000 crore जाए, तो market cap, ये बिसिकलि आपको पता होगा तो आप करोगे, market cap डिटर देन, 1000, देखो 100 का मतलब है 100 crore, 1000 का मतलब है 1000 crore, 10 का मतलब है 10,000 crore, तो मुझे 10,000 crore के ऊपर की company चाहिए, बेसिकलि मुझे mid cap company चाहिए, तो मैं run के वरी कर दूँगा, तो ये देखो 134 stocks आगे, जिनका जो 5 year का ROE है, वो आपका 15% के ऊपर है, और जो sales है वो 10% के ऊपर है, तो ये बेसिकलि अच्छी company माने जाती है, आप यहाँ पर देख सकते हो, सभी अच्छी company ही आ रही है, इनका अपने नाम सुना होगा, तो ROE 15% होने का मतलब यह, कि वो company अच्छी है, तो ये ऐसी conditions आप लगा करके, अच्छी company को filter कर सकते हो, अब यहाँ से आप चाहो तो इसको download कर सकते हो, लेकिन download आई थिंग यह premium feature है, तो यह आपको लेना पड़ेगा, फीस भी सच्छी है, कोई बात नहीं, बट यहाँ से आप चेक भी कर सकते हो, और download अगर करना चाहो तो आप download कर सकते हो, या फिर आप अगर चाहो इसमें कोई change करना, तो query में फिर से change कर सकते हो, आपको अलग-अलग कोई condition लगाने है, तो वो भी लगा सकते हो, जैसे लेट से price wise, तो जैसे अब यहाँ पर देखो, कुछ 17 रुपए की भी company आई है, तो मुझे 17, sorry, यहाँ पर price है, यहाँ पर, जैसे 126 की company आई है, मुझे कोई छोटी company नहीं देखना है, मुझे बड़ी company चाहिए, मतलब 500 के उपर वाली, तो आप यहाँ पर price भी add कर सकते हो, कैसे, and closing price, या फिर current price यहाँ पर है, greater than, मुझे डालना है 100 रुपए के उपर वाली company चाहिए, तो मैं run this query कर दूँगा, अब देखो, यह 134 हो गया, तो मतलब 100 रुपए के उपर वाली company यहाँ पर मुझे दिख जाएगी, ओके, यह एक understanding थी, screener की, यह तो मैंने आपको बता दी, कैसे इसका use करना है, और अगले part में, मैं आपको इसका best use बताऊंगा, 2-3 scanner में आपको मैं दे दूँगा, ताकि आप खुद से उसको use कर सको, और अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो, तो basically आप इसका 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 इस्तिमाल करो, सुरू-सुरू में क्या करना है, कुछ नहीं मैं आपको इक फारूं नहीं दाता, growth 5 year 10%, यह अच्छी कंपणी है, debt to equity एक के उपर नीचे होना चाहिए, तो यह देखो 0.02 है, अच्छी कंपणी है, ओके, industry का PE से सस्ता होना चाहिए, तो industry का PE है 14 का, और उसका PE है 14.2 का, तो यह ठीक है, मतलब सस्ती है 14.8, 14.2, तो यह अपने industry के PE से सस्ती कंपणी है, उसके बाद, हम उसका ROC देखे, तो वह 15% को उपर होना चाहिए, तो ROC देखो, यहाँ पर 22% है, अच्छी बात है, promoter holding 63% की है, मतलब promoter का अपने पास confidence है, तो यह सब चीज़े आपको यहाँ पर पता चलेगी, उसका मुझे results देखना है, तो जिसलेट से मैं yearly results देखता हूँ, तो yearly results देखो, बढ़के आया हुआ है, EBITDA इनका बढ़के आया हुआ है, profit इनका बढ़के आया हुआ है, यहाँ पर देखो, तो यह आप YouTube चैनल से सीख सकते हो, मैं वीडियो बनाता रहता हूँ, तो आपको अगर अच्छे लगते हैं, तो आप मुझे बताओ किस topic पर वीडियो चाहिए, झाले हुआ है,